मेरे लोकसभा क्षेत्र Ranchi में ईचागढ़ विधानसभा में स्वर्णरेखी बहुउद्देशीय परियोजना के तहत एक मीटर ऊंचा वाला CHANDIL DAM 38 साल पहले बना। सिंचाई के लिए पानी की व्यवस्था, घरेलू एवं औद्योगिक उपयोग के लिए जलापूर्ति, जल विद्युत उत्पन्न करना एवं बाढ़ नियंत्रण उसका उद्देश्य था। इन चार उद्देश्यों को लेकर बांध का निर्माण किया गया। यह बांध तैंतालीस हजार एकड़ क्षेत्र में फैला है, जिससे आसपास के 116 गांव उजड़ गए। परंतु दुर्भाग्य है, जिन उद्देश्यों को लेकर इस बांध का निर्माण किया गया वह अब तक पूरा नहीं हुआ। मेरा आग्रह जल शक्ति मंत्रालय से है कि जल शक्ति मंत्रालय अपने अधीन एक योजना बनाकर पाइपलाइन के द्वारा किसानों को सिंचाई का लाभ मिले और विस्थापितों को भी वहां न्याय नहीं मिल पाया। विस्थापितों को अभी तक न्याय दिलाने के लिए कोई पैकेज अनाउंस नहीं हुआ। मेरा आग्रह है कि उन विस्थापितों को एक पैकेज देकर न्याय, न्याय दिया जाए। बांध के निर्माण के 38 साल बाद भी इसका उपयोग जनहित में न होना एक दुर्भाग्यपूर्ण है। सरकार से मेरा आग्रह है कि इस क्षेत्र में सकारात्मक पहल किया जाए ताकि इस बांध को लाभ, इस बांध का लाभ Ranchi लोकसभा के क्षेत्र को की जनता को मिल सके, क्योंकि 116 गांव विस्थापित हो चुके, 19,115 परिवार प्रभावित हुए। मेरा आग्रह है कि 35 साल 38 साल बीतने के बाद कई पीढ़ियां गुजर गईं, अभी तक न्याय नहीं मिल पाया। मेरा आग्रह है कि जरूर जल संसाधन मंत्री, जल शक्ति मंत्री इस पर ध्यान दें और पैकेज बनाकर और किसानों को पाइपलाइन के द्वारा सिंचाई का के लिए उपयोग के लिए बांध का कर सकते हैं।